नमस्कार दोस्तों, आज के स्टॉक लर्निंग में जानेंगे, कहती हैं कि बड़ी लार्जेस्ट आईबीसी मैन्युफैक्चरर है, सप्लायर है। कंपनी कंपनी करती क्या है तो उससे ये पता चलता है कि प्लास्टिक के बड़े बड़े कंटेनर बनाती है और इतना ही नहीं, प्लास्टिक के बैरल्स और द आईबीसी कंटेनर की बात कर रही है कंपनी। इसका नाम है पैरामिड्स pyramid Technoplast. आखिर इस कंपनी की क्यों चर्चा करूंगा पता है? कंपनी की चर्चा करने के पीछे सबसे पहला कारण है, इनको एक बड़ा ऑर्डर मिला। और ऑर्डर किस चीज़ को लेकर मिला? ऑर्डर मिला तो कि इनके पास कुछ सप्लाई को लेकर के, जिन्होंने कहा कि हमारे पास एक ऑर्डर मिलता है PV project in the Gujarat में। गुजरात में इनके पास जो प्रोजेक्ट मिली है वो मिली है करीब टू पॉइंट टू मेगा जो वाट्स की बिजली बनाती है सोलर पावर प्रोजेक्ट को लेकर के, जिसमें कि इनके पास तेरह मेगा वाट्स की सोलर पावर प्रोजेक्ट को लेकर के बात चल रही थी। इसे में उनको पास सप्लाई करने को मिलती है और इनके पास मिलती है, कंपनी का नाम है भागरिया, भागरिया ग्रीन्स एनर्जी। और ख़ासकर से एक चीज़ देखने को मिलती है, ज़्यादातर जो सोलर और ग्रीन एनर्जी पे कामकाज होती है, ऑर्डर मिलती है कंपनियों को, वो ज़्यादातर गुजरात के अंदर ही देखने को मिलती है। अब पता नहीं मेरी नज़र गुजरात पे जाती है या ऑटोमेटिकली गुजरात में जाती है तो नहीं कह सकते, लेकिन चलिए दोस्तों, इनके पास जो डिटेल्ड रीजनल प्रोक्योरमेंट था उसमें इनके पास टोटल जो था वो करीब तेरह मेगावाट का था, खास करके आ, आ, इसको एक power plant PV, PV model supply करने को लेकर के। और उसी में उनके पास ये ऑर्डर मिलती नज़र आती है जिसमें टू पॉइंट टू फाइव का और तेरह मेगा तेरह मेगावाट्स का टोटल की बात करती नज़र आई है। अब इसकी बात मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इसके पीछे एक कारण और है। कारण ये है, जो स्टॉक ने जंप किया, जंप क्या इसी बेसिस, बेसिस पे किया, क्योंकि इसकी चार्ट कुछ और संकेत देती है। चार्ट कहती है कि यहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा नहीं थी, मार्केट ने बूस्ट किया। मार्केट ने वॉल्यूम नहीं थी पर मार्केट ने रिएक्ट क्या किया पता है, मार्केट ने सस्टेन किया। और उसके बाद मार्केट क्या अपने निचले लेवल को टच कर सकती है क्या फिलहाल की। चलिए इसी को अवलोकन करेंगे आज की स्टडी में, जानेंगे एक एक पॉइंट को लेकर कि फिर आएंगे कंक्लूजन को लेकर कि आखिर वॉल्यूम एनालिसिस में इसको फंडामेंटल से कैसे समझेंगे। तो कंपनी पैरामिड्स टेक्नोप्लास्ट, जिसकी बुक वैल्यू की बात करूं तो करीब साठ रुपए का और इंट्रिंसिक वैल्यू कहती है दो सौ अट्ठाईस रुपये का।
ये तो था एक चीज़। अब स्टॉक में भीड़ की बात कर लेते हैं। स्टॉक में मार्केट की भीड़ है, मार्केट में टोटल के टोटल इस इस सेम सेक्टर की कंपनियों में भीड़ है 28 का और यहाँ पे भीड़ है 22 का। अर्थात समझ में ये आती है जो यहाँ से करीब करीब ये 30% यहाँ से जंप करना चाहिए इसके बेसिस पे। मैं नहीं कह रहा हूँ, इसके बेसिस की बात कर रहा हूँ। यदि मार्केट की बाकी दुकानों पे 28 लोग हैं और उनके दुकान में 22 लोग हैं, अर्थात ये समझ में आती है कि यहाँ पे अभी भीड़ कम है। अब भीड़ कम है तो लोग ज़्यादा आएंगे खरीदने को लेकर। क्यों, किसके बेसिस पे? यदि इनकी फंडामेंटल में सब कुछ ठीक ठाक है तो। तो देखें इसके बिजनेस मॉडल को लेकर के, तो यहाँ पे इसके बेसिस पे यदि मार्केट आती है तो 30% यहाँ से जंप करती है, तो कितनी जाएगी? करीब करीब यहाँ पे इक्यावन रुपये के आसपास की यदि जंप किया जाए तो निकल के आती है इक्यावन ऐड कर देंगे तो नियरली लगता है कि इससे ज़्यादा ही चली जाएगी, नियर अबाउट जितने के आसपास जो कि हायर टू हायर था वहाँ पे जाएगी जहाँ तक कंपनी गई थी। अब आते हैं सवाल को लेकर के, जो सवाल होता है क्या कि डिमांड किस लेवल पे बढ़ी, इंटरेस्ट किस लेवल पे आई, उसके पीछे पहला कारण है जिसको देखा जाता है ईपीएस से लेकर। आखिर कंपनी की जो पर शेयर इनकम है वो क्या कहती है? तो पर शेयर इनकम के बारे में कहती है जहाँ पे फेस वैल्यू दस रुपये का है, उस दस रुपये वाला नॉमिनल नोट करीब करीब आठ रुपये की अर्निंग करके दिया, अर्थात अस्सी परसेंट की अर्निंग करके दिया। यदि अस्सी परसेंट की अर्निंग कर दी है तो मार्केट में इसके पीछे बाईस लोगों की टीम है, बाईस लोगों की भीड़ है जो खरीदने को, को लेके आए हैं, जिसको लेकर के बाईस लोग आए तो मार्केट में क्या होगा, बाईस गुने की भीड़ से ये बढ़ गई स्टॉक की प्राइस। अब इसको ईपीएस को दो चीज़ से हम बिल्कुल ध्यान रखते हैं और समझने की प्रयास करते हैं। इनकी ईपीएस में एक तो डेट टू इक्विटी रेशियो और एक है करंट रेशियो, जिसको आपस में जानना जरूरी इस बात को लेकर के एक वो पार्ट है जो कि बर्डन के बेसिस पे, इंटरेस्ट की बर्डन की वजह से प्रॉफिट को क्या करता है, दबाता है, और एक वो है जो कि उधार सेल्स करके प्रॉफिट को क्या करता है, उगाता है। उगाने का मतलब क्रिएशन जनरेट करना। बेसिकली उगाने का मतलब एग्रीकल्चर भाषा में होती है फसल उगाना, और इसको स्टॉक मार्केट की भाषा में कहें या बिजनेस की भाषा में कहें तो कहते हैं जनरेट करना। इसको जनरेट करते हैं। इस उधार सेल्स के पीछे रिस्क क्या है, इस रिस्क को हम जानने की प्रयासरत रहेंगे।
चलिए जहाँ पे इसको भी रिकन्सिलेशन करेंगे, क्या इनका पार्ट्स कम हुआ ज़्यादा हुआ। जहाँ पे नंबर ऑफ शेयर की बात करें तो करीब तीन करोड़ अड़सठ लाख और मार्केट इसके तरह से करीब साढ़े छः सौ करोड़ मार्केट क्या बनी है। जहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग करीब करीब पचहत्तर परसेंट के आसपास की है। जहाँ पे आर ओ सी की बात करें तो ट्वेंटी वन परसेंट और आर ओ ई की बात करें तो सेवनटीन परसेंट के आसपास बनी है। डिविडेंड का कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है। तो चलिए आते हैं अपने नए पड़ाव की तरफ, जानते हुए क्या कहती है कंपनी के बारे में। यहाँ पे देखा गया कंपनी जो पैरामिड था वो solution for the storage need robust M S barrel की बात करती है। जब बड़े बड़े कंटेनर बनाए जाते हैं जब प्लास्टिक से रिलेटेड कामकाज है इनका पास। पैकेजिंग सोल्यूशन पे कामकाज करती है, खास के आईबीसी कंटेनर की बात कर लें, एमएस की बात कर लें, जो कि एमएस में स्टील वाला जो आती है बड़ी सी कंटेनर जिसमें कि क्या डाला जाता है, वाइल मोबिल वगैरह सब डाल डाल के बड़ी बड़ी कंटेनर में सप्लाई होता है। इस तरह के इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट बनाती है कंपनियां। तो चलिए आते हैं इसी करियर, इसी को आगे बढ़ाते हुए जानते हैं इस कंपनी को थोड़ा सा कंप्लीटली की तरफ, क्योंकि ये जो डेटा है ये हमने समरी डेटा लिया था और समरी डेटा के बेसिस पे हम पूरे के पूरे इसकी इंस्पेक्शन करने वाले हैं। आखिर कंपनी में फंडामेंटल्स में प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में क्या कहती है। पीयर्स में देखा गया तो आइनॉक्स इंडिया से लेकर के ईपीएल और गार्वेज हाईटेक जैसी बड़ी कंपनियां हैं जिसको इसके लेवल पे देखा जाए तो ये मार्केट कैप के बेसिस पे क्या कर रखा है, पीयर्स के लिस्ट में मेंशन कर रखा है। इसी चीज को यदि हम एनएसई के पोर्टल में देखें तो एनएसई कहती है हमारे पास जो डेटा होता है वो होता है रिवेन्यू मॉडल के बेसिस पे, और रिवेन्यू के मॉडल के बेसिस पे कहते हैं कि नहर पॉली कंपनी है, पॉली फिल्म्स हैं, इसका नाम ओरिएंट ओरिकॉन्स हैं, हाईटेक हैं, जो कि इसको इसी लिस्ट में रिवेन्यू के बेसिस पे शॉर्टेज किया गया। चाहे रिवेन्यू के मॉडल पे हो, इनकी प्रॉफिट प्रॉफिट बेसिस की आकलन करके देखा जाए तो इनको एक ओवरव्यू कंपेयर किया जा सकता है। आते हैं इसकी net to net figure out की तरफ, जहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में जून तक का जो डेटा अपडेट हुआ वो कहती है मैनेजमेंट ने परफॉर्मेंस के बाद जो जून टू जून में क्या होती है 138 करोड़ से 133 करोड़, मतलब 5 करोड़ की इनके पास क्या होती है, जो सेल्स था वो घट जाती है। जब 5 करोड़ का सेल्स घटा तो बहुत ज़्यादा नहीं था, लेकिन तब भी कितने परसेंट के आसपास, नियरली 4% के आसपास तो घटी। जब 4% घटी तो पिछले पीरियड से क्या हुआ, नियर अबाउट सेम रहा, उसमें कोई फेरबदल नहीं हुआ।
कोई ग्रो लेवल पे नहीं हुआ। ऐसे ऑपरेटिंग प्रॉफिट के देखें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी क्या कहती है, नियर अबाउट सेम रहा, कोई बड़ी सी मोमेंटल नहीं थी इसको लेकर के, मतलब जितना था उतना ही पे ही अटकी रही। आते हैं नेट प्रॉफिट को लेकर के, और इसके बारे में देखा गया कि जोन टू जोन का आकलन और करंट पीरियड का आकलन, उसमें क्या देखने को मिला, कोई फेर बदल नहीं था। फेर बदल नहीं था, क्या पिछले पीरियड में अच्छा था? कहती नहीं, नियर अबाउट द सेम थी। मतलब ये कह सकते हैं जो पूरे के पूरे इस क्वार्टरली बेसिस को डेटा को मानते हुए, तो इसमें सबसे ज़्यादा यदि किसी पीरियड में कंपनी ने प्रॉफिट बुक किया है, उस पीरियड का नाम है आठ करोड़ इकतालीस लाख की प्रॉफिट बुक किया था, जो कि first of the period. Yearly basis की तरफ देखें तो ईयरली बेसिस के बारे में सेल्स को लेकर के, कंपनी के मूवमेंट को लेकर के देखा जाए तो यहाँ पे जंप करती नजर आई, चाहे वो लास्ट बारह महीने में थोड़ा सा गिरावट देखने को मिला। अब इसके साथ और देखें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट दस परसेंट से घट करके कितना परसेंट की, बीस परसेंट गिर जाती है और आठ परसेंट पे आ जाती है। और पिछले पीरियड की बेसिस पे प्रॉफिटेबिलिटी को देखें तो बत्तीस करोड़ से चेंज होकर के उनतीस करोड़ पे आती है। मतलब यहाँ भी इनका संकेत गलत देता है। कैसे? क्योंकि इनके पास जो प्रॉफ सेल्स बढ़ाने के बावजूद भी इन ऑपरेटिंग प्रॉफिट को क्या किया, कम हो गया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट कम हुआ तो बाकी जो पार्ट थी वहाँ पे ये देखने को मिला, जिनके पास डिप्रिसिएशन वगैरह को हटा कर देखा जाए, मान करके देखा जाए तो करीब उनतीस करोड़ के मतलब तीन करोड़ का यहाँ पे इनकी नुकसानदायी देखने को मिला पिछले। अब यहाँ पे सवाल समझने वाली बात यह है, जो ये उनतीस करोड़ के आसपास की जो वैल्यू है वो क्या जो बुकड किया हुआ वैल्यू है, इसके पीछे हमें बैलेंस शीट जानना चाहिए या नहीं चाहिए? यदि बैलेंस शीट जानना चाहिए तो रीढ़ की हड्डी को बिल्कुल जानना चाहिए, क्योंकि उसी में छुपा हुआ है प्रॉफिट और लॉस की कुछ आकलन को, जहाँ पे बोरोइंग्स के पार्ट के बारे में कहती है, जो बोरोइंग्स इनका क्या हुआ है, उन्होंने बर्डन को कम किया है, छप्पन करोड़ से बीस करोड़ पे लेके आए। अब ये आए हैं जबकि इनके पास फिक्स एसेट्स लगातार इंक्रीज किया है, अदर पार्ट भी इंक्रीज करती नजर आई है। इन्वेस्ट अदर एसेट्स के पार्ट को देखा जाए, इसके बारे में उधार सेल्स को बेसिकली जानेंगे। उधार सेल्स के बारे में देखा गया करीब 99 करोड़ का रहा है। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है, जो इनका सवाल ये है, जो 99 करोड़ का जो मार्केट में इनके पास उधार सेल्स हैं, उस आधार में तो प्रॉफिट भी पड़ा हुआ है, तो इसका प्रॉफिट से आकलन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए?
ऑब्वियसली प्रॉफिट से आकलन करना चाहिए, आखिर प्रॉफिट के बेसिस पे कितना मार्केट रिस्क कहता है और नंबर ऑफ डेज क्या कहता है। तो नंबर ऑफ डेज में जहाँ तक उनसठ दिन तक आया था वो दोबारा सारा इंक्रीज डिक्रीज करती नजर आई, जो कि खास के अड़सठ दिन हो गया, दो महीने से क्रॉस करती नजर आई। अब जो 99 करोड़ का टोटल है मार्केट में इनके पास फंसा हुआ पैसा, उसके पीछे देखें तो 532 करोड़ में 99 करोड़ का पैसा है मार्केट में और प्रॉफिट कहता है केवल 29 करोड़। अब सोचने वाली बात यह है, यहाँ पे 70 करोड़ का अभी भी मार्केट में इनका पास क्या है, मार्केट में अपनी प्रोडक्टिविटी प्लस प्रॉफिट दोनों अटकी पड़ी हुई है। जब दोनों अटकी पड़ी है तो थोड़ा सा रिस्क तो बनता है, क्योंकि नंबर ऑफ डेज कम होने के बावजूद भी इसका टोटल के टोटल जो प्रॉफिट है वो अभी तक वहीं पे अटका पड़ा हुआ नजर आता है। आइए जानते हैं अगले कड़ी की तरफ, जहां पे हम ये देखते हैं सेंटिमेंटल में क्या कहती है। सेंटिमेंटल हमने देखा कि इनके पास लेटेस्ट एक ऑर्डर मिला था, आ, दो करोड़ समथिंग का था ना शायद। उसके बाद इसमें लगातार देखेंगे तो वॉल्यूम में लगातार इंक्रीज हो रही है। वॉल्यूम इंक्रीज होने का मतलब ये है जो कि खास के जो एवरेज वॉल्यूम है उससे जंप करना कुछ संकेत देता है कि मार्केट में इसके ट्रेडिंग के अंदर काफ़ी भूचाल चल रही है। भूचाल चलने के लिए हम इसकी आकलन करके देखें चार्ट लेवल पे, तो भूचाल मतलब ये देखने वाला यहाँ पे क्या हुआ, जो कम थी वहाँ पे लगातार भूचाल आई। तो भूचाल की वजह से हुआ क्या, एक सवाल आती है कि भूचाल की वजह से हुआ क्या मार्केट में। यहाँ पे देखने को आई जो भूचाल जो हुई थी उससे मार्केट ने जिस लेवल से वैल्यू इंक्रीज हुआ उसी लेवल से वॉल्यूम भी इंक्रीज कर दी। मतलब ये लगता है कि हाँ मार्केट में कुछ बड़े प्लेयर इनको बढ़ाते नजर आते हैं। आइए इसी चीज को आगे बढ़ाते हुए जानते हैं इस कंपनी को लेकर और क्या अपडेट निकल के आती है। कुछ लेटेस्ट अपडेट की तरफ देखें, और इतना ही नहीं, यदि इसका हम कॉर्पोरेट एक्शन तरफ देखें तो कोई ऐसा कुछ पार्ट है नहीं। एनालिसिस के पार्ट को बिल्कुल कंपेयर करेंगे बाकी सेंसेक्स से लेकर के और इनकी जो कोई इंडेक्सेशन होगी तो फिलहाल ऐसा देखने को मिला तो एक साल में कोई भी इस तरह की इनका मूवमेंट नहीं था, पिछले तीन महीने को छोड़ दिया जाए तो। एज ए टाइम फ्रेम की बात करूं, यदि तीन महीने तक के डेटा को आज से कंपेयर करके देखा जाए तो ये लगती है कि हाँ मार्केट ने थोड़े से इनकी उछल कूदल में थोड़ा सा जंप देखने को मिला है। अदरवाइज इसमें देखा जा सकता है कि पिछले एक महीने के चार्ट में क्या इनके पास सपोर्टिंग बनती है या लगातार गिरती नजर आती है। तो हमने इसको आकलन किया था तो फिलहाल इस स्टॉक में कुछ नए प्लेयर आए थे जिसकी वजह से मार्केट में क्या हुआ, इसकी प्राइस में चेंज हुआ, अर्थात ये आती है ना कुछ नए प्लेयर आ गए। इसके पीछे देखेंगे क्या इन्वेस्टर्स कुछ कहती है इन्वेस्टर पोर्शन को लेकर के, तो यहाँ पे ये भी नज़र आती है जो कंपनी के पास करीब चौहत्तर परसेंट पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास और 25% की होल्डिंग आम पब्लिक में है। इससे पहले एक नज़र डालेंगे हम इनकी ग्रोथ लेवल की तरफ, जहां पे सेल्स ग्रोथ में देखा गया करीब 19% की ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ में कहती है 20% की ग्रोथ, और इसमें कुछ ऐसा मोमेंटल देखने को नज़र नहीं आई, लेकिन रिटर्न इक्विटी में थोड़ी सी अच्छी पोजीशंस निकली है लास्ट तीन साल। इन्वेस्टर को लेकर के देखा गया तो कंपनी में लगातार यहाँ पे डिमांड बढ़ती नजर आती है, घटती नजर आती है। ऐसा देखने को लगता है कि यहाँ जो, जो कि एक लंबे पीरियड के इन्वेस्टर्स हैं उनकी तादाद में देखने को ये मिलती है, जो मार्केट में बहुत बड़ा गैप अप नहीं हुआ है, नियर जो पहले था उतना के आसपास ही था, जबकि इनके पास एफ डी I भी है और डी I के अलावा जो पब्लिक होल्डिंग है, पब्लिक होल्डिंग लगातार बढ़ती नज़र आती है, क्योंकि यहाँ पे डी आर एफ I ने अपनी पोजीशन से थोड़ा थोड़ा करके अपनी पोजीशन को शिफ्ट करती गई, बेक, बेस, बेचती गई। तो जब बेचती गई तो मार्केट में सेंटिमेंटल थोड़ा सा रहा और एज ऑन टाइम फ्रेम देखने को मिला जो 21% के आसपास की पब्लिक होल्डिंग है, उसमें भी लगातार बल्क ट्रेड होती रहती है। और बल्क ट्रेड के बारे में कहते हैं कि zero point zero five percent, zero point five percent कहते हैं ना, नियर अबाउट 0.5% के आसपास की मार्केट में जो टोटल वॉल्यूम, जो वॉल्यूम मार्केट में नंबर ऑफ शेयर है उतने के आसपास की यदि ट्रेडिंग किया जाए तो उसको बल्क ट्रेड में ही मापा जाता है। इसकी आकलन में देखा गया कि कुछ बड़े लोगों ने अपनी पोजीशन को सेल आउट किया 197 के आसपास। कब किया था? जुलाई में 30 तारीख को 197 पे सेल आउट किया। आज के टाइम में इसकी प्राइस में क्या हुआ, 197 के बजाय मार्केट ने डीप में जाती नजर आई। इसीलिए जहाँ वहाँ पे वॉल्यूम जो हुआ था मार्केट में, वॉल्यूम जो आई थी वो गिरावट में कब आई थी? वॉल्यूम तो गिरावट में देखने को कहीं इमेजिन मिली नहीं, क्योंकि वॉल्यूम जब आई थी मार्केट ने क्या किया था, बूम किया था। और बूम किया था तो हो सकता है कि बूम करने के बाद मार्केट में जब धीरे धीरे करके बिकवाली हुआ था उसके दौरान उन्होंने अपनी शेयर को सेल आउट करके निकले होंगे। जिसके लिए यहाँ पे खास कर देखा जहाँ पे प्रेशर्स बनी थी स्टॉक को लेकर के, और इसके बाद मार्केट ने क्या किया, सीधे के सीधे डिप लगाती नजर आई। एनालिसिस पार्ट को देखा जाए तो इसके बारे में हमने देखा कि कंपनी के पास डेट्स रिड्यूस करती नजर आती है, ऑलमोस्ट डेट्स फ्री में निकल के आती है। आर ओ सी रिटर्न भी करीब आर ओ ई करीब और सत्तर परसेंट तक पहुंची है और डिविडेंड का कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं बनता नज़र आता है। तब तक के लिए थैंक यू. और यहाँ पे एक नज़र डालते हैं रिवेन्यू मॉडल पर, जहाँ पर तीन परसेंट के आसपास का रिवेन्यू में क्या होती है, गिरावट थी और ओवरऑल यहाँ पे गिरावट ही देखने को वाई ओ वाई के बेसिस, मतलब पिछले साल के सेम क्वार्टर से इसका सेम देखने को मिला है। और हम जान रहे थे आज पैरामिड्स को लेकर के, जिसके पास एक बड़ी ऑर्डर थी खास करके एनर्जी सेक्टर को लेकर के और सप्लाई को लेकर के।